हेलो एवरीवन, बौद्ध धर्म से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है बौद्ध धर्म। चलिए फिर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? कपिलवस्तु के लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध के पिता का क्या नाम था? शुद्धोधन। गौतम बुद्ध की माता का क्या नाम था? माया देवी। गौतम बुद्ध की सौतेली माँ का क्या नाम था? प्रजापति गौतमी। गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध की पत्नी कौन थी? यशोधरा। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम था राहुल। गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग दिया, जिसे बौद्ध धर्म में कहा गया महाभिनिष्क्रमण। गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु थे आलार कलाम। गौतम बुद्ध ने आलार कलाम के बाद किस गुरु से शिक्षा ग्रहण की? रुद्र करामपुत। गौतम बुद्ध को छह वर्ष की कठिन तपस्या के पश्चात पैंतीस की उम्र में किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई? निरंजना फाल्गु नदी। गौतम बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई? पीपल। गौतम बुद्ध को जिस स्थान पर शिक्षा प्राप्त हुई वह स्थान कहलाया बोध गया। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ ऋषिपत्तनम में। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? प्रजापति गौतमी। बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? पाली।
बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश दिए कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? सुबद्ध। एशिया का ज्योतिपुंज लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। गौतम बुद्ध की मृत्यु किस स्थान पर हुई? कुशीनारा, देवरिया, उत्तर प्रदेश। गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में कहा गया महापरिनिर्वाण। बौद्ध धर्म पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? पाली। निम्न में से कौन एक त्रिपिटक का अंग नहीं है? जातक। जातक किसका ग्रंथ है? बौद्ध धर्म का। कौन सी बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है? धम्मपद। बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व या भविष्य के बोधिसत्व किसे माना गया है? मैत्रेय। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? वैशाली में। प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? राजगृह। प्रथम बौद्ध संगीति के समय अध्यक्ष थे महाकश्यप। प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासन काल में हुई थी? अजातशत्रु। द्वितीय बौद्ध संगीति कब और कहाँ हुई थी? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व वैशाली। द्वितीय बौद्ध संगीति के समय अध्यक्ष थे सबाकामी। द्वितीय बौद्ध संगीति जिसके शासनकाल किसके शासनकाल में हुई थी? कालाशोक। तृतीय बौद्ध संगीति कब और कहाँ हुई थी? दो सौ पचपन ईसा पूर्व पाटलिपुत्र। तृतीय बौद्ध संगीति के समय अध्यक्ष थे मोगलीपुत तिस्स। तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासन काल में हुई थी? अशोक।
चतुर्थ बौद्ध संगीति कब और कहाँ हुई थी? ईस्वी की प्रथम शताब्दी कुंडल वन। चतुर्थ बौद्ध संगीति के समय अध्यक्ष थे वसुमित्र या अश्वघोष। चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क। बौद्ध संगीतियों के चार आयोजकों का सही क्रम है अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क। राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र में निम्नलिखित में कौन सी एक समानता है? ये वे स्थान हैं जहां बौद्ध संगीति हुई थी। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? कुशीनगर में। किस शासक के शासन काल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? अशोक। निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समकालिक नहीं था? मिलिंद। भारत में दक्षिण की ओर के देशों में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय प्रचलित हुआ? हीनयान। नागार्जुन कौन थे? बौद्ध दार्शनिक। किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? पाली। मठ और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म। That's all for this video.